हेलो दोस्तों, मैं Angad sir E-Learning With Durgesh में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। तो जैसा कि कल हमने पिछली क्लासों में पढ़ चुके थे हम लोग कि संख्या पद्धति में आप यूनिट अंक कैसे निकालोगे, ठीक है, और उसके बेसिक क्या हो सकते हैं, और स्थानीय मान और जाति मान पे भी हम लोगों ने चर्चा कर लिया था। तो आज हम पढ़ेंगे विभाज्यता का नियम यानी डिविजिबिलिटी नियम, डिविजिबिलिटी नियम रूल्स। इंपॉर्टेंट कुछ कंडीशन बताएंगे, उसके बाद हम प्राकृतिक संख्याओं पर चर्चा करेंगे आपसे। और जो इसके जैसे निन्यानवे का रूल क्या होता है, सत्तानवे का रूल क्या होता है, जैसा मैंने आपको बताया था, तो इसको एक क्लास मेरी अलग से केवल रहेगी, केवल कितनी चीज़ों की जरूरत होगी आपको पहले उन चीज़ों को हम बता देंगे। जैसे कभी-कभी आ जाता है 72 रूल्स, इससे डिवाइड का नियम, तो आप अगर इसके लिए 9 का नियम और 8 का नियम जान रहे हैं तो आपका सवाल हो जाएगा, ठीक है। कई बार देखो सवाल में 88 का भी नियम आया, तो अगर आप इससे 11 का और 8 का जान रहे हैं तब भी आपका सवाल हो जाएगा। तो बात समझ में आई। कभी-कभी निन्यानवे से डिविजिबल का नियम आया 99 से, तो आप अगर 11 का और 9 का जान रहे हैं तब भी आपका काम हो जाएगा। तो ये सब छोटी-छोटी बातें हैं जो हम आपको एक उसके कंडीशन में बताएंगे, लेकिन यहाँ पर हम जो चर्चा करने वाले हैं उसको आप समझिए कि जैसे मैंने बताया 2 का नियम यानी 2 के पावर 1, यानी इकाई का अंक जो है, इकाई का अंक 2 से क्या होना चाहिए, डिविजिबल, आ, मतलब भाग हो जाना चाहिए, या तो यहाँ 0 हो या यहाँ से 2 से विभाजित हो, 2 हो या 2 से क्या हो, विभाजित हो। अब फिर बात हम करेंगे 4 से, तो ये 2 का पावर क्या है, 2, यानी इकाई और दहाई का अंक 2 जो है 4 से क्या होना चाहिए, बात विभक्त होना चाहिए। जैसा कि कल की क्लास में आप जानते हैं कि मैंने इस पे आपसे चर्चा किया था। क्लियर हो गई। 4 दूना 8, 8 की बात क्या होती है, 2 की पावर 3, यानी यूनिट डिजिट से लेकर सैकड़े तक की बात हो जाए तो ये विभक्त होना चाहिए। अब ध्यान समझिएगा मेरी बात को, यहां पर दो कंडीशन उत्पन्न होती है, यहां पर दो कंडीशन। जैसे मैं एक संख्या ले लेता हूं, मान लो 512, ठीक है। अब देखो इस दो अंक के बाद, इस दो अंक के बाद यदि यह वाला सम संख्या होता, क्या होता, सम संख्या होता, तो आपको ये डिविजिबिलिटी आसान से लग जाती कि 3 अंक चेक करने की जरूरत नहीं रहती अगर ये वाला सम संख्या होता। लेकिन यहां पर अगर ये विषम है विषम है तब आपको चेक करना होता है। लेकिन अगर मान लो यही बात मैं ऐसे कह दूं 624, ध्यान देना। अब यहां पे समझिए एक बात, जब आठ से आप तीन अंक में भाग देते हो तो देखो आठ सत्ते छप्पन लिखते हो और यहां घटाओगे बारह में छह गए छह और ये चार, आठ अट्ठे चौसठ, कट गया ना। तो यहां से मैं क्या आपको बताने वाला हूं कि अगर तीन अंक में, कंडीशन समझिएगा, यदि तीन अंक की मैटर में इन दो अंकों के बाद यानी पहले कोई सम संख्या आ जाए, कोई क्या आ जाए, सम संख्या आ जाए, तो आप समझ जाइएगा कि ये आठ से डिविजिबल का नियम हो गया। डायरेक्ट आप इसको देखेंगे, इस चौबीस को देख लेंगे, अगर यह संख्या आठ से कट रही है तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट चौबीस से काट लीजिए। क्लियर होगी बात? देखिए अगर यही बात अगर मैं इस तरीके समझूं कि यहां पर जो है ये संख्या तब देखेंगे जब यह वाली सम संख्या हो, और यह पांच सम संख्या नहीं है, पांच क्या है, एक विषम संख्या है। तो जब पांच विषम संख्या हो तो ज्यादा बुद्धि लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, आप डायरेक्ट पूरा तीनों देख लोगे। समझ पाए? तो आठ का नियम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं बता दिया कि अगर इस संख्या से पहले सम संख्या है तो चेक पूरा में न करो, इसी को देखकर समझ जाना कि यह पूर्ण रूप से कट जाएगी। और अगर ऐसा कुछ है तो आपको जरूर चेक करना चाहिए, चाहे जिस संख्या को कटने के बाद अगर विषम संख्या है तब भी आप चेक करेंगे। क्लियर हो गई? चलो अब आठ दूनी अगर सोलह की बात मैं करूं तो सोलह बनता है दो का पावर चार, यानी अब चार अंक जो है एक दो तीन चार, तो चार अंक कटने चाहिए सोलह से। क्लियर हो गई? ओके। अब कुछ लोग सोचते हैं सर आ, अगर यहां दो ही अंक हो तब, अरे भाई दो ही अंक है तब तो काट ही लोगे जीरो जीरो समझा के। क्लियर हो गई। कुछ लोग पूछ देते हैं भाई फर्जी प्रश्न, उनके लिए बता रहा हूं। चलो अब तीन का नियम समझेंगे। तीन का नियम क्या है बच्चा, देखिए जब मैं चर्चा करता हूं तीन के नियम का, तो जैसे दो अंक ले लिया मैंने, मान लो दस ए प्लस बी बाई तीन। अब मैं तीन से अगर भाग देता हूं, इसमें तीन से अगर मैं तीन से अगर इसमें भाग देता हूं तो देखो रिमाइंडर कितना आएगा, ए, भाई तीन त्रिका नौ, एक बच जाएगा और प्लस बी बच जाएगा, और ये संख्या किससे डिविजिबल हो जाएगी, तीन से। पहली बात। दूसरी बात देखते हैं कि यदि मैं hundred A plus ten B plus C divide by three कर दूं तो यहां से रिमाइंडर तैंतीस या निन्यानवे ए बच जाएगा, और यहां से करोगे तीन त्रिक्का नौ, तीन त्रिक्का नौ, तो एक बी बच जाएगा और ये सी तो बचा ही रह गया। तो आप यहां से क्या सीख पा रहे हैं कि संख्याओं का योग, क्यों संख्याओं का योग, क्योंकि मैं कह रहा हूं ना ए बी सी है तो इन तीनों का योगफल भी तीन से डिविजिबल होता है, तो नियम भी तीन से क्या होगा, कट जाएगा। जैसे अगर मैं बात करूं क्या 123 तीन से कट जाएगा, तो आप कहोगे तीन एक चार दो छह, यस कट जाएगा, क्योंकि छह तो तीन के नियम में आता ही है। सही बात है। जैसे मैं कहूं एक दो तीन चार पाँच छः डिवाइड बाई तीन, अब तीन से काटना है तो तीन तो जाएगा ही, दो एक तीन भी जाएगा, पाँच चार नौ जाएगा और छह भी चला जाएगा, तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। क्लियर बात समझ में आई? ठीक है, बोलो। तो तीन का नियम समझ पाए? तो कहां से आता है ये भी बात मैंने आपको बता दिया, तीन का नियम कैसे आता है। क्लियर हो गई? चलो अब बात करेंगे पांच का। पांच का सिंपल नियम होता है, या तो लास्ट में जीरो आ जाए या तो पांच से विभक्त आ जाए, है कि नहीं। अच्छा ये भी चेक कर लेते हैं, जैसे टेन ए किसी भी को निकाल सकते हो, ए आप समझ लेना, तो पांच दूना दस, ए तो हो जाएगा जीरो, तो बचा क्या, यूनिट डिजिट। यानी यूनिट डिजिट क्या होना चाहिए, इससे कटने वाला होना चाहिए, जीरो या पांच से विभक्त होना चाहिए। सही बात है। तो आप इससे निकाल पा रहे हो, देखो पहली बात होगी, खुद से बनाना सीख लोगे आप लोग। जैसे मैं कहूं हंड्रेड ए प्लस दस B plus C divide by पांच की बात मैं करूं, ए कट जाएगा तो शून्य आ जाएगा, फिर ए भी कट जाएगा तो शून्य आ जाएगा, और यहां बच गया सी बाई फाइव, यानी अंतिम अंक में अगर पांच से डिविजिबल होता है तो वह संख्या पांच से विभक्त होगा। क्लियर हो गई बात। जैसे अगर मैं कहूं क्या 125 पांच से विभक्त होगा, तो अंतिम का देखना है आपको, ठीक है। मैं क्या कहूं कि 1200 क्या पांच से विभक्त होगा, तो अंतिम का देखना है आपको। क्लियर है। मैं कहूं अगर 1125 क्या पांच से विभक्त होगा, आप कहेंगे सर अंतिम का देखना है, तो ये सब संख्याएं पांच से विभक्त हो जाएंगी। बोलिए, सवाल इस पे हम कराएंगे तो बहुत आनंद आएगा। अभी इसके बेसिक थियरी को हम लोग लेकर चलते हैं, जो जानकारी हमको चाहिए।
अब छह का नियम देखिए, छह का नियम भाई दो और तीन में दोनों में आता है, तो दो भी देख लेना है आपको और तीन भी देख लेना है। ज्यादा जानकारी चाहिए तो आप इससे बना सकते हैं। दस A plus B divide by six, तो छह बनाएंगे तो six A plus four A plus B by six, A तो जीरो हो जाएगा, यहां से फोर ए प्लस बी हो जाएगा, फोर ए प्लस बी। तो अब <coughs> बात तो समझिए, ए भी एक तरीका हो गया, ए भी एक तरीका हो गया, लेकिन आप इसको यूज ना करेंगे क्योंकि यहां से सिंपलिसिटी हो जाती है। यहां पे रखने का मतलब है आपको, जैसे रख तो सकते ही हो कि छह से नियम है कट जाएगा, चार दूनी आठ, ऐसे करके एक एक दो तीन छह की वैल्यू रख के ए भी छह का नियम फॉलो कर सकता है। यानी जैसे मैं कहूँ फोर ए प्लस बी का मतलब, जैसे मुझे चौबीस करना है, ध्यान देना, चौबीस करना है तो मैं क्या करूं, इसका चार गुना कर दूं, चार गुना कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, और आठ प्लस चार कर दूं तो क्या हो जाएगा, बारह, और बारह छह से क्या होगा, कट जाएगा। देखिए बात को समझिए, जैसे मैं बत्तीस लेता हूँ, छत्तीस लेता हूँ ना, छत्तीस मान लो तुम्हारे पास सवाल आया, छह से डिविजिबल करना है, तो इसका आप क्या करोगे, चार गुना कर दोगे, चार गुना करोगे बच्चा तो हो जाएगा बारह प्लस छह, तो बारह छह अट्ठारह। तो ये भी एक नियम आपका देखो निकल कर आया कि इस तरीके से भी कर सकते हो, यानी फोर ए प्लस बी से भी कर सकते हो। इससे बच्चा फोर ए प्लस बी भी डिवाइड होगा सिक्स, नया हो गया। लेकिन अगर ये बात जानते हो तो दो और तीन में दोनों में काम कर जाओगे, जो संख्याएं दो से कट जाए और तीन से कट जाए। क्लियर है? अच्छा लगा? अच्छा, ये बार बार देखोगे याद हो जाएगा सभी चीजें, जैसे हम लोगों को याद हो गई है तो आपको भी याद हो जाएगी, ठीक है। अब सात का नियम देखते हैं। नियम तो कोई भी आप बना सकते हो भाई, इससे फ्री हो आप। जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि आप टेन ए प्लस बी को सात से भाग दें, तो सात से भाग देंगे तो तीन बच जाएगा, तो थ्री ए प्लस बी भी डिवाइड होगा किससे, सात से, यानी दहाई के अंक में किससे गुणा करना है, तीन से, और इकाई को अंक को जोड़ देना है। बात हो गई समाप्त। जैसे छोटी सी बातों को लेकर मैं कर रहा हूं, मान लो तीन सौ तिरालीस लिया मैंने, पहले दो अंक पे बात कर लेता हूं, पहले कुछ लोग भाई समझ नहीं पाएंगे, दो अंक पे पहले हम बात कर लेते हैं बच्चा। ये लो पहले दो अंक ले लो। देखो जैसे मैं बात अट्ठाईस ही करूं, इसका कितना गुणा, तीन गुणा, और प्लस आठ, आठ छह चौदह, बोलो चौदह किससे डिवाइड हो जाएगा, सात से हो जाएगा। चौदह किससे डिवाइड हो जाएगा, सात से हो जाएगा। अगर मैं इसी बात को ट्रिपल कॉम्प्लेक्स में करूं, यानी हंड्रेड ए plus ten B plus C divide by seven. आप देखो चौदह सते अट्ठानवे तो दो बच जाएगा, कितना बच जाएगा, दो बच जाएगा, प्लस सात एक का सात तीन बच जाएगा और प्लस सी डिवाइड हो जाएगा किससे, सेवन से। तो इस कंडीशन को भी आप फॉलो कर सकते हो कि जैसे मैं अगर चर्चा करूं क्या यह कटेगा, तो आप देखो इसमें कितने मल्टीपल, दो से तीन दूना छः, प्लस इसमें कितने मल्टीपल, तीन से, तो चार तीन बारह, और प्लस सी कितना, तीन, तो बारह छः अट्ठारह और तीन इक्कीस, तो सात से क्या होगा, डिविजिबल हो जाता है। तो नियम अपने से भी लगा सकते हो आप, देखो मैं अपने से बना दे रहा हूँ नियम, किसी भी को आप इस तरीके से नियम कर सकते हो। तो आप यहाँ से नियम भी बना सकते हो, लेकिन इसका ओरिजिनल नियम जो आप यूज करोगे सवालों में वो क्या करोगे मैं बता दे रहा हूं। देखो कुछ करना नहीं है, इधर के अंक में दो से गुणा करना है और यहाँ घटा देना है। तो आठ दूना सोलह, सोलह में से दो गए चौदह, फिर करना है तो दो से गुणा करके इसमें घटा देना है, तो चार दूनी आठ और एक में से सात, तो सात सात से क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। देखिए बात समझिएगा, तीन सौ तिरालीस ले लिया मैंने, इसका तीन दूना छः किया, घट गया अट्ठाईस आ गया, आठ दूना सोलह किया चौदह आ गया, चार दूना आठ किया सात आ गया, तो सात सात से क्या होगा, कट जाएगा। जैसे आपको मान लो कह दिया सात सौ उनतीस, क्या सात से कटेगा, तो नौ दूना अठारह, भाई दो से गुणा करोगे तो <coughs> नौ दूना अठारह, बारह में से आठ गए चार और छह में से गए पाँच, और दिक्कत हो रही आठ से गुणा करो, चार दूना आठ, आठ में से पाँच गए तीन, यह क्या होगा, सात से नहीं कटेगा। समझ पाए कि या तो अपने से भी निकाल सकते हो किसी फार्मूले को, या तो फिर जो डायरेक्ट मैं फार्मूला बता रहा हूं उसको भी अपने दिमाग में रख लो। ठीक है, आठ के नियम में आ जाओ, आठ वाला हो गया था, नौ में आ जाओ। नौ वाला नियम क्या कहता है समझते हैं भाई, कहता तो वो भी वही जो तीन का नियम कहता है, A plus B plus C D बटे किससे होगा, नौ से। अगर मैं कहूं एक दो तीन चार पाँच छः, क्या नौ से विभक्त होगा, तो आप कहेंगे पाँच चार नौ छः तीन नौ, नहीं होगा क्योंकि यहाँ तीन बच गया। उसी चीज को ये भी फॉलो कर रहा है ना, फॉलो जो है वही नियम करता है, लेकिन वो नियम हम आपको बताते हैं कैसे करता है, उसकी भी हम चर्चा आपसे करते हैं। नौ के नियम की चर्चा मैं आपसे कर रहा हूं।
कि यदि मैं टेन ए प्लस बी को नौ से डिवाइड करूं तो यहां क्या रिमाइंडर बचेगा, ए और वहां बी, तो हो गया ना, यानी ए प्लस बी भी किससे भाग होगा, नौ से भाग। ए प्लस बी भी किससे भाग होगा, नौ से भाग होगा। अब बात समझिए, ये तो पहली बात हो गई। दूसरी बात हम करेंगे कि अगर hundred A plus B sorry ten B ten B plus C divide by किससे, नौ से, तो यहाँ भी बच्चा कितना आएगा, निन्यानवे ए आ जाएगा, प्लस यहाँ भी बी आ जाएगा, प्लस यहाँ भी क्या आ जाएगा, सी बटे, यानी जो तीन का नियम है वही नौ का भी नियम है, लेकिन जरूरी नहीं जो तीन से कटे वो नौ से कटना चाहिए। ऐसा इसलिए कि भाई तीन से तो छह भी कट जाएगा, तीन से क्या कट जाएगा, छह कट जाएगा। क्या नौ भी नौ से छह कटेगा? नहीं कटेगा। लेकिन जो संख्या नौ से कटेगी वह हंड्रेड परसेंट तीन से कटेगी, क्योंकि इसके मल्टीपल में तीन आता है। ये छोटी छोटी चीजें हैं, लेकिन छोटी ही छोटी चीजें से बड़ा प्रश्न बनता है, तो आप इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। तो अब हम समझते हैं इस पे कि नौ के नियम को हमने समझ पाया। नौ का नियम क्या हो गया, नौ का नियम हो गया भाई ए प्लस बी भी नौ से डिविजिबल होगा, या A plus B plus C भी क्या होगा, नौ से डिविजिबल होगा, या A plus B plus C plus D भी नौ से क्या होगा, डिविजिबल होगा। इस तरीका समझने का मतलब है कि अगर ए मैं कर देता हूं, इससे नौ को भाग देना है, तो मैं देखता हूं कि नौ नौ कहां बन गया, जैसे पांच चार नौ बन गया, पांच चार नौ बन गया गया, छह तीन नौ बन गया गया, सात दो नौ बन गया गया, आठ और एक नौ बन गया गया, यानी रिमाइंडर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। या रिमाइंडर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो नौ का नियम समझ पाए, ठीक, नौ का नियम समझ पाए। दस के नियम तो सभी लोग जानते हो कि अंतिम में जीरो होना चाहिए। ग्यारह की बात करता हूं, ग्यारह बहुत इंपॉर्टेंट नियम है, इसको जरूर रट लेना। ग्यारह का, अब जैसे मैं इसको कहूं कि दस A plus B divide by ग्यारह, ध्यान समझना, तो यहां जो ही मैं भाग दूंगा माइनस में आएगा और माइनस में आएगा और यह प्लस में आएगा, यानी अच्छा पहली बात, दूसरी बात समझिए, अगर मैं यहां से सौ ए प्लस दस B plus C divide by ग्यारह करूं तो ग्यारह नौ निन्यानवे ए आएगा, फिर माइनस आएगी, फिर वही आ जाएगा। अगर ऐसे ही मैं और आगे करूंगा फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, इस तरीके से आता जा रहा है। तो यहाँ से नियम क्या निकल कर आया देखिएगा, यहाँ से नियम निकल कर आया गया कि अगर ए बी सी डी चार संख्या है, ए वाला आपस में जुड़ जाएगा और ए वाला आपस में जुड़ के घट जाएगा, यानी सम का सम स्थान से विषम का विषम स्थान से, यानी पहला विषम स्थान है और तीसरा विषम स्थान है, तो बी प्लस डी हो जाएगा। और इन दोनों में से आप सी प्लस ए को क्या करेंगे, घटा देंगे। यही तो कह रहा था भाई, दो माइनस आ रहा है और दो प्लस आ रहा है, तो जो प्लस आ रहा है वो तो जुड़ेगा और जो माइनस आ रहा है वो भी जुड़ेगा, और बाद में माइनस और प्लस करोगे तो घट जाएगा। तो ये बात कहाँ से निकल कर आई, समझ पाए? जैसे मैं कहूँ 121 है, क्या ये ग्यारह से विभक्त क्या करोगे, एक एक दो करोगे और ए माइनस दो है, या जीरो आ जाए या ग्यारह से विभक्तता का नियम आ जाए, या तो जीरो आ जाए या तो ग्यारह से विभक्त होता हुआ नियम विभक्त हो जाए, ठीक है, या तो क्या हो जाए जीरो या ग्यारह से क्या हो जाए, विभक्त हो जाए। अगर ऐसी भी कंडीशन है तो आप समझ जाइएगा कि क्या है वो इस कंडीशन में आता है, ठीक है। जैसे तेरह सौ इकतीस की बात मैं कर लूं, कुछ लोग बच्चे जानते भी होंगे, बड़ा काम करेगा ये प्रश्न कराऊंगा जब, ठीक है। अभी टाइप वाइज सिस्टम में मैं चल रहा हूं कि क्या है, प्रश्न बाद में मैं करा दूंगा। जैसे तेरह सौ इकतीस है, आप लोग करना एक बार प्रश्न, क्या करेगा ना, ये सवाल में कुछ करेगा नहीं, ऐसे लिखेगा थ्री स्टार वन को डिवाइड किससे करना है, ग्यारह से, तो स्टार के स्थान पर क्या आएगा, ऑप्शन आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो आप बताओ तीन एक चार माइनस, यहाँ क्या जोड़ दें, यहाँ भी चार आना चाहिए तभी जीरो आएगा, तो, तो तीन होना चाहिए तभी जीरो आएगा, तो इस कंडीशन में क्या हो गया, तीन हो गया, तभी तीन एक चार जीरो आ जाएगा। और जीरो का नियम यही है, यानी तेरह सौ इकतीस भी क्या है, डिविजिबल है। बात समझ में आई? जैसे मैंने कहा तीन एक चार, फिर कहा मैंने तीन एक चार, यहां से वैल्यू क्या आ गई, शून्य आ गई। तो शून्य की कंडीशन में भी हमको ये बात जाननी चाहिए। बोलिए, बात समझ में आ गई, क्लियर हुआ बात? चलिए ग्यारह का नियम ऐसे ही आप बनाना चाहते हो तो किसी का भी नियम बच्चा बना सकते हो, ये आप फ्री हो। ये तो मैं ग्यारह तेरह का बना रहा हूं, आप जो भी नियम बनाना चाहते हो बनाना। उसके बाद मैं बताऊंगा कि इस पर यूज कैसे कैसे प्रश्न आते हैं, जो आपको मैं कराने का भी प्रयास करूंगा। जैसे अभी ग्यारह का बताया तो तेरह का भी नियम ऐसे ही आप लगा सकते हैं। जैसे देखिए कुछ लोग कहते हैं सर तेरह तेईस, कुछ भी नियम बनाओ बन सकता है सब। जो महत्वपूर्ण है वो आपको मैंने बता दिया, समझो। अब मैंने कहा कि तेरह का नियम आप बनाओ। अब आप कह सकते हो टेन ए प्लस बी अपान तेरह। तो आप देखो यहाँ पर माइनस तीन, यानी <coughs> दो बातें यहाँ समझ में आ गई। जैसे मैंने कहा माइनस तीन का मतलब है बच्चा कि इसका माइनस तीन से गुणा कर दो, तीन दूना छह और ए प्लस छह, तो बताओ जीरो के बराबर यानी संख्या है तेरह से क्या होगी, कट जाएगी। तो नियम बन गया कि नहीं बन गया, जरा बताओ, बना कि नहीं बना? बन गया। क्यों बन गया? क्योंकि मुझे पता हो गया कि भाई साहब ऐसे कंडीशन होती है। अब जैसे मैं कहूं उनतालीस की बात, तो आप देखना है इधर वाला माइनस थ्री और उधर माइनस थ्री गुणा तो तीन तरीक का नौ, और इधर प्लस गुणा तो ये भी कितना बच्चा जीरो, यानी उनतालीस भी क्या होगा तेरह से कट जाएगा। इसी तरीके से अगर आप तीन की देखो, हंड्रेड ए प्लस दस B plus C divide by तेरह, तेरह सते इक्यानवे, तेरह सते इक्यानवे, नौ ए माइनस तीन बी प्लस सी। अब तीन अंक के लिए रहे तो नौ का गुणा माइनस तीन गुणा प्लस सी कर दोगे, जीरो के बराबर आ जाएगा, तो अभी संख्या उसे कट जाएगी। ये नियम है बच्चे, अब ये सबको आपको बनाओ, चाहे जितने का बना लो, कोई दिक्कत नहीं। बनाने के लिए सब चीज कहाँ से बनी है, मुख्य बात यही है, पूरे डिविजिबिलिटी नियम की सबसे मुख्य बात। अगर परीक्षा में मान लो आपको नहीं आती है तो आप A by question mark ten A plus B by किससे निकालना है, या hundred A plus ten B plus C से आप निकाल सकते हो, ठीक है। बाकी नियम अगर जो तेरह तक जान गया है, इससे पूरा काम परीक्षा का हो जाएगा। बाकी रही बात आगे की, वो मैं एक दिन बताऊंगा उसको भी, जहां मैं इसकी प्रश्न कराऊंगा तो कुछ चीजें आपको बताई जाएगी जो आप डायरेक्ट वहां पे निकाल सको। क्लियर है? ठीक है, चलिए बात को समझते हैं। बात को समझिए कि डिविजिबिलिटी नियम की बात हमसे हो गई। अब हम चर्चा करेंगे टाइप नंबर फोर की और प्राकृतिक संख्याओं की बात हम करेंगे आपसे। प्राकृतिक संख्याओं की बात हम करेंगे।
तब बोला ला, बोला ला। चलिए प्राकृतिक संख्याओं की बात चर्चा करेंगे। तो बच्चा पहली बात, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योगफल, एन प्राकृतिक संख्याओं का योगफल। तो one plus two plus three plus dot dot plus n. आप जानते होंगे n n plus one by two, बहुत इसकी जरूरत पड़ती नहीं, लेकिन जानते रहो कि फार्मूला क्या होता है, n n plus one by two. अब वर्गों की बात मैं कर रहा हूं, तो वर्गों का समझिएगा, प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल, प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का, प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, इसको जरूरत करनी पड़ेगी क्योंकि यहां से क्या निकल के आएगा, ध्यान देना। जुआर है इसका कि जुआर से कैसे सेट कर सकते हो, तो भी मैं अभी बताता हूं। तो n n plus one two n plus one by six, ये सब फार्मूले हैं, ये आपको दिमाग में रखना पड़ेगा क्योंकि कभी-कभी बड़े आसान से तरीके यहाँ पे दे के पूछ दिए जाते हैं, तो आप एन की केवल वैल्यू दस ग्यारह बारह तेरह ऐसे रख के भी काम अपना कर सकते हो। सही बात है। आओ घनों का योगफल सीखेंगे तब सवालों पे चलेंगे, तो थोड़ी बात आपको समझाएंगे। तीसरी बात घनों का योगफल, तीसरी बात हम करेंगे घनों का योगफल। जैसे एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का cube plus dot dot plus N का क्यूब। आपका हो गया n n plus one by two का होल स्क्वायर। एक घनों का क्यूब हो गया। देखिए पहले का जो आप पहले तीनों फॉर्मेट एक ही जगह देख लेते हैं। पहले का आपने पढ़ा n n plus one by two, क्या पढ़ा आपने? N n plus one by two. दूसरे का आपने क्या पढ़ा? दूसरे का आपने क्या पढ़ा? N n plus one two n plus one by six. और तीसरे का आपने क्या पढ़ा? तीसरे का आपने क्या पढ़ा? N n plus one by two का। ये आपके दिमाग में बना रहना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही जरूरी है बच्चे, अगर जानकारी ठीक है, क्योंकि इसको आपको जानना बहुत ही जरूरी होता है। अब थोड़ी सी बात यहाँ पे मैं चर्चा करूंगा जिसको आपको समझना है। ये तो मान लो नॉर्मल सी बात है कि प्रथम पद, देखो क्या करेंगे इस बात को, प्रथम पद प्लस अंतिम पद, अंतिम पद बटे दो गुणे पदों की संख्या, गुणे पदों की संख्या लगा देंगे। अब पद कैसे निकलेगी इसकी भी चर्चा करूंगा। अंतिम पद माइनस प्रथम पद बटे सर्वांतर गुणे प्लस वन, सॉरी ठीक है प्लस वन। अभी हम चर्चा करते हैं। अब इस बात को तो आप आसान से निकाल लोगे क्योंकि यहां से दो बातें निकल गई, एक तो n n plus one by two आ गया, बोलिए। दूसरी बात इस बात को समझेंगे, इस बात को लोग n n plus one by six तो याद रहता है, लेकिन ये टू एन प्लस वन की जगह वैल्यू रखने में भूल जाते हैं। तो कुछ करना नहीं बच्चा, इन दोनों आपस को जोड़ दो, ज्यों ही जोड़ोगे इसको तो एन एन से जुड़ जाएगा और प्लस वन साथ में चलाएगा। नहीं समझ पाए? जैसे अगर मैं इस बात को समझाऊं आपको तो समझना, n n plus one N N plus one और इधर हो गया टू एन प्लस वन और बाई के सिक्स। ये एन एन प्लस वन जब आप जोड़ेंगे तो ए वाला मिल जाएगा। देखो n plus n plus one बराबर हो जाता है टू एन प्लस वन। आपको यहाँ से एक चीज मिली, अगर मुझे साठ गुणे इकसठ मिला और बटे छः याद आ रहा है तो हमको पता है इन दोनों को जोड़ दो, छः छः बारह, एक सौ इक्कीस हो जाएगा। यानी अगर इस फॉर्मेट पे मैं रख के देखूं, इस फॉर्मेट को अगर यहाँ से एन की वैल्यू साठ रख के देखूं तो साठ साठ एक इकसठ और टू एन तो साठ दूना एक सौ बीस और एक इक्कीस बटे, तो ये बात यहाँ समझ में आई। तो ये सब जुगाड़ है जो बेटा इसको आपको दिमाग में रखना है, जुगाड़ भी दिमाग में रख के चलना होता है। तो अब फॉर्मेट समझ में आ गया होगा कि एन एन प्लस वन और two n plus one by six कैसे सेट करोगे। ए और ए सबको याद रहता है, ए नहीं याद रहता। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, गड़बड़ा जाता है तो इसलिए इसको दिमाग में बस रख लो। सही बात है। और तीसरा तो एकदम आसान है कि पहले का स्क्वायर करना है। पहला क्या है, n n plus one by two का। अच्छा, कई जगह जो है इसको एन स्क्वायर बटे चार और एन प्लस वन का स्क्वायर लिखा गया है, तो इससे परेशान होना नहीं है। ये वही बात है, एन का स्क्वायर और दो का स्क्वायर दो दूना चार और इसका तो होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर तोड़कर नहीं लिखा गया है। क्लियर है? चर्चा करेंगे, देखो चर्चा आज हम लोग चर्चा करते हैं इस बात को कि जैसे आप देखो जब दस पास करके ग्यारह बारह में पढ़े होगे तो समांतर श्रेणी पढ़े होगे। थोड़ा सा मैं उस बात को बताता हूं क्योंकि यहां पर देखो दो बातें हैं। जब हम पदों की संख्या निकालते हैं तो या तो हम टी एन बराबर a plus n minus one into d से निकालते हैं, a plus n minus one into d से निकालते हैं, और योगफल जब निकालते हैं, योगफल जब निकालते हैं तो n by two, two a plus n minus one into d से निकालते हैं। ये बात अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो ठीक है, नहीं पढ़ा होगा तो कोई बहुत आवश्यकता इसकी नहीं है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट कंडीशन में आता है क्योंकि जब मैं नंबर सिस्टम में समांतर श्रेणी की बातें आपको पढ़ाऊंगा तो इस बात को आपको जानना बेहद आवश्यक है। क्लियर है? चलिए देखिएगा, समझिए मेरी बात को। लेकिन अब हमें पदों की संख्या तो इस तरीके से नहीं निकालनी है, तो मैं क्या करूंगा, ध्यान देना, अंतिम पद माइनस प्रथम पद प्रथम पद बटे सार्वंतर और प्लस एक। और हमें अगर योगफल निकालना हुआ तो हम क्या लिखेंगे? प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो गुणे पदों की संख्या। ठीक है, अब जैसे हमको बात समझिए। समझिए, मान लीजिए एक से लेकर एक दो तीन ऐसे मुझे दस तक निकालना है। पहले आसान सवाल से शुरुआत। तो पद तो हमको पता है दस है, लेकिन आप नहीं पता तो क्या करोगे? सार्वंतर होता है इन दोनों का डिफरेंस। देखो यह जो एक है बच्चा ना, ये एक प्लस दो, सॉरी चलो एक कामा दो प्लस भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, चलो लिख लिए। तो जो एक है ये प्रथम पद कहलाता है, इसे ए से दर्शाते हैं। क्या कहते हैं इसे? प्रथम पद। इन दोनों का डिफरेंस, इस सब का डिफरेंस एक, एक कहलाता है सार्वंतर, सार्व अंतर, यानी इन दोनों के बीच का अंतर वही होगा जो इन दोनों के बीच का, वही होगा इन दोनों के बीच, ये समांतर श्रेणी के। अब आप हमको बताओ, तो आप जब पद निकालते हो तो अंतिम पद दस माइनस वन प्रथम पद, ये अंतिम पद माइनस प्रथम बटे सार्वंतर, तो सार्वंतर इन दोनों का कितना? एक और प्लस कितना? एक। तो पदों की संख्या कितनी आ गई? नौ एक दस। तो आप जानते हो कि यहां तक पदों की संख्या आ गई दस और एक से दस तक पद तो दस ही। क्लियर हो गया? चर्चा। चलो अब बात करते हैं कि भाई हमने इस बात को समझा, क्या समझा? देखो अगर one plus two plus three plus four plus dot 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 कहां तक, अगर दस तक लिया तो मुझे यहां से तो पता चल गया कि पदों की संख्या क्या हो। क्यों भाई? अंतिम पद दस माइनस प्रथम पद एक बटे सार्वांतर, इन दोनों का डिफरेंस एक और प्लस एक, तो उत्तर आ गया दस। यानी इसमें पदों की संख्या कितनी? दस। पदों की संख्या कितनी? दस। दूसरी बात, प्रथम प्लस अंतिम, प्रथम माने एक प्लस अंतिम, अंतिम माने दस बटे दो, योगफल निकालना हो, ये योगफल है ना, और गुणे इन पदों की संख्या ही कितना, दस, ये हो गया दस, तो दो पचे दस, तो पाँच, दस और एक ग्यारह, ग्यारह गुणे पाँच, तो ग्यारह पचे पचपन। आप समझ पाए? अगर नॉर्मल वैल्यू इस तरीके से आपको निकालना हो, अब इसी सवाल को थोड़ा सा फोल्ड करके मैं आपको बता रहा हूं कि कितना जबरदस्त सवाल इस पे बनते हैं। बोलो, समझ में आ रहा ना? चलो देखो, अगर यही बात आपसे ऐसे पूछ दे तो ये तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योगफल था। अगर आपसे ऐसे पूछ दे इक्यावन प्लस बावन प्लस तिरपन प्लस सौ, आप देखो अगर बेसिक कैटेगरी बनाओगे, ध्यान समझना, पहले उसकी बात हम समझते हैं जो बेसिक कैटेगरी आप पढ़े होगे, अगर उस बात पे उस पे चर्चा करोगे तो पहले इसे एक से लेकर सौ तक जाना पड़ेगा। कहां से आना पड़ेगा? एक से, फार्मूले बता रहा हूं, और इसमें से एक से लेकर पचास तक भाई इसके पहले वाला तो निकाल देना पड़ेगा, तो ए वाला पचास तक निकाल देंगे आप, ठीक है। तो यह हो जाएगा n n plus one by two, तो सौ, सौ प्लस एक, एक सौ एक और बटा दो माइनस ए पचास और पचास और एक इक्यावन बटा तो ए भाई एन एन प्लस वन हो गया। तो ये देखेंगे तो ये फिफ्टी बार जाएगा तो सौ पचास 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 हो जाएगा। पच्चीस गुणे इक्यावन करोगे तो बारह पचहत्तर, और इन दोनों को घटा दोगे तो आ जाएगा सैंतीस पचहत्तर। कितना आ जाएगा? सैंतीस पचहत्तर आ जाएगा। और आप लिख दोगे, बोलो भाई यही तो करोगे। अगर एन एन प्लस वन का यूज किए, किसका यूज किया मैं यहाँ पे? एन एन प्लस वन, हालांकि दो जगह यूज किया हूं, तो ये वाला n n one n one plus one कर लो, और यह जो है n two n two plus one by two कर लो। क्लियर है? तो आप देखो कि इससे कितना आंसर आ गया। अब बात समझते हैं, ये तो बात हमको आपको बेसिक जानना था, क्योंकि ये चीज आप पढ़े भी होंगे। अब समझो, आपने पढ़ा पदों की संख्या निकाल लो, तो पदों की संख्या अंतिम पद माइनस प्रथम पद, तो सौ माइनस इक्यावन बटे सार्वंतर, तो सार्वंतर कितना हो गया एक प्लस एक। यहां से आप निकालोगे तो ए हो गया उनचास और उनचास प्लस एक हो गया पचास, तो पदों की संख्या आ गई पचास। अब आपको तो निकालना था योगफल, तो योगफल के लिए आपने पढ़ा है प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो और गुणा के पदों की संख्या यानी पचास, भाई पचास इक्यावन हो गया, तो ये हो गया ऊपर एक सौ इक्यावन गुणा, इसको आप काटेगो तो ये पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस आ गया तो पच्चीस एक का पच्चीस, हाथ में आए दो, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और दो एक सौ सत्ताईस, हाथ में आए बारह, पच्चीस इक्का पच्चीस और बारह सैंतीस। तो ये भी आपके सवाल का आंसर। तो आप बताओ ये आसान हुआ कि नहीं हुआ? यानी पदों की संख्या अगर मुझे पता चल जाए तो मैं ऐसे सवालों को विद इन सेकंडों में कर जाऊंगा। तो आप जैसा भी सवाल आए आप इस तरीके से करोगे तो बहुत फास्ट कर जाओगे अगर एन प्राकृतिक संख्याओं का योगफल आपसे पूछा जाए। वर्गों की बात मैं कर लेता हूं, जैसे एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, ऐसे आपसे मान लीजिए दस का स्क्वायर पूछा गया, तो क्या लिखते हो, n n plus one two n plus one by six. अब एन की वैल्यू क्या है, दस, दस में एक बढ़ा दो, इसे अपने आप करो, दस एक ग्यारह, और इन दोनों को जोड़ दो, ग्यारह दस इक्कीस और बटा के छह। समझ पाए? तो यही जुगाड़ मैं बता रहा था, क्योंकि इस फार्मूले को बहुत लोग भूल जाते हैं, तो आपको भूलना नहीं है, इसी पे आपको काम कर लेना है, ठीक है। तो देखो दो तीन छः, दो पचे दस, तीन सते इक्कीस, सात पचे पैंतीस और गुणे ग्यारह, पैंतीस गुणा ग्यारह, तो ये हो गया पाँच, ये पाँच तीन आठ और तीन, तीन सौ पचास। ग्यारह का मल्टीपल आप जानते ही होंगे, ग्यारह से मल्टीपल करने में बड़ी आसानी है कि अगर आपको पैंतालीस का गुणा ग्यारह से करना, ध्यान देना, तो पाँच लिखना, पाँच चार नौ लिखना और इस चार को लिख देना, बहुत आसानी से उत्तर आ जाएगा। ठीक बात है। जैसे आप मान लो एक सौ ग्यारह गुणा ग्यारह से कर रहे हो, देखो ध्यान दो, एक लिखना, एक एक, दो लिखना, एक एक दो लिखना, फिर एक एक दो लिखना, फिर एक लिख देना, ए। सही बात है। हाँ, चलो अब समझेंगे तीसरी बात। देखो अगर देखिए, अगर मुझे इस बात को समझ में आ जाए अगर मुझे ये बात समझ में आ जाए कि एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, अगर ये बीस का स्क्वायर तक की हमको डायरेक्ट निकालना हो तो क्या मुझे जुगाड़ बनाना जरा बताओ। बीस पद है तो बीस लिख दिया, बीस के बाद एक इक्कीस लिख दिया और इन दोनों को जोड़ दिया, कितना हो गया इकतालीस बटे छह। ये जुगाड़ है बेटा, इसको दिमाग में आपको रखना है सवाल को लगाने के लिए। लेकिन जब यही सवाल, लेकिन जब यही सवाल इस टाइप से पूछा जाए, देखो एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, कई बार ऐसे लिख देगा एक्स का स्क्वायर बराबर E x, E x plus one और two x plus one by six हो, सिक्स हो तो एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस बीस का स्क्वायर क्या हो जाएगा। तो बात को समझना, ऐसे बहुत बार प्रश्न पूछे गए हैं। यदि यह बात कह दे हो, यह बात कह दे क्या हो, होना चाहिए। अगर यह बात हो तो यह बात निकाल दो। कल इस पे हम आपको प्रश्न कराएँगे, ठीक है, जो अब तक आपने पढ़ा है, पहले इस पे हम एक तीस पैंतीस प्रश्न आपको कराने का प्रयास कल करेंगे, जिससे आपको थोड़ा आनंद आए कि प्रश्न हमने सीखा क्या और हमको जानना क्या था, ठीक है। तो कल हम इस पे पहले प्रश्न कराएँगे आपको, तो आपको आनंद आएगा थोड़ा सा। इससे क्या होगी कि माइंड फ्रेश होगा कि हमने जो चीज पढ़ा उस पर सवाल कर लिया, तो ये होगा। लेकिन आपको सवाल तो अटेंडम ही मिलेंगे सवालों में, किताबों में, तो जब मैं पढ़ा लूंगा तो अटेंडम सवाल आपको कराए जाएंगे कभी-कभी, ठीक है। अब देखो, अब जिन लोगों को फार्मूला भी नहीं पता होता यहाँ पे रख लेते, क्योंकि भाई इस यक्स की वैल्यू तो इन्होंने बीस दे ही रखी है, इस यक्स की वैल्यू तो इन्होंने क्या कर रखी है, बीस दे ही रखी है, तो बीस दे रखने में क्या जाता है, तो हम रख देंगे। तो बीस, और मेरा तो वही हिसाब है, बीस और एक इक्कीस, और बीस और इक्कीस इकतालीस, इकतालीस बटा छः, तो दो तिहाई छः, दो दहामी बीस, तीन सते इक्कीस हो गया। तो सात, सात चौक अट्ठाईस और दस है तो एक जीरो, यानी अट्ठाईस सौ, सिंपल सी बात हो गई। चलिए आगे थोड़ी सी चर्चा और करते हैं। देखिए तीसरे की बात हम करते हैं कि अगर वो भी, वो तो आसान ही है, आपको पता ही है कि अगर एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस ऐसे ऐसे चलता रहे और दस तक का क्यूब पूछ दिया जाए आपसे। हालांकि इधर आजकल ऐसे प्रश्न आ नहीं रहे हैं, लेकिन मैं अच्छे अच्छे प्रश्नों को कल कराने का प्रयास इस पे करूंगा। आज की क्लास केवल ये बेसिक फंडामेंटल चल रही है, जो आप जान पाए कि कोई चीज कैसे उत्पन्न होती है, कहाँ से आती है और हम उसको कैसे हल करते हैं। इन चीजों पे आज चर्चा हमारी आपकी हो रही है, ठीक है। तो आपको पता है कि n बराबर दस है तो होता क्या है, n n plus one by two का होल स्क्वायर। तो आपको पता होगा ये बात तो दस तक पचपन ही आती है। यही बात मैंने कल भी बताया था, कल की क्लास में मेरी यही बात हो रही थी कि भाई साहब इस बात को दिमाग में हमेशा रखो कि जब डायरेक्ट कोई कंडीशन यहां तक आ रही है, ध्यान देना, ऐसे करके दस तक का योगफल, तो बीच का पांच है, पांच लगा दो पचपन हो जाएगी। वैसे ही जब ग्यारह से बारह से जा रही है तो यहां कितना होगा, पंद्रह होगा, तो पंद्रह होगा तो इसका योगफल भी कितना आ जाएगा, एक सौ पचपन तक आएगा। इसका योगफल कहां तक आएगा, एक सौ पचपन तक आ जाएगा। यानी इस अगर बीस तक का योगफल देखना हो आपको, अब इसको भी देखो कैसे चेक करते हो, देखो समझना, अभी मैं बताता हूं कैसे चेक करते हो कैसे आएगा कि ग्यारह से अगर बीस तक देखोगे तो प्रथम पद ग्यारह, अंतिम पद बीस बटे के दो, भाई यही तो आपने पढ़ा, गुणे पदों की संख्या दस, तो आप बताओ यहां से दो पच्चे दस हो जाएगा और बीस ग्यारह कितना हो जाएगा, इकतीस, और इकतीस गुणा पांच कितना बताया था मैं कल, एक सौ पचपन, तो एक सौ पचपन ही तो इस बात को रिमोट दे रहा है। तो चीजें दिमाग में रख लो। जैसे एक प्रश्न आया बच्चा, देखो कभी कभी क्या करता है यह कि एक प्लस दो प्लस तीन ऐसे गया गया मान लो पच्चीस तक गया, और पच्चीस के बाद पुनः यह चौबीस प्लस तेईस plus dot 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 plus एक तक आ गया। तो <clears throat> ये सवाल क्या होगा, तो आप देखो जहां तक पहुंचा है और जहां से उधर गया और जहां से यहां से इधर गया, इसी का स्क्वायर कर दो। पच्चीस का क्या कर दो, स्क्वायर कर दो, तो पच्चीस का स्क्वायर कितना हो गया, छह सौ पच्चीस हो गया। बात हो गई समाप्त, बस। अब इसको लगाने का तरीका भी समझ लेते हैं थोड़ा सा, थोड़ी सी बात समझेंगे। देखो भाई यहां से पच्चीस तक तो पच्चीस पद हुए, तो मैंने कहा प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो गुणे पदों की संख्या प्लस प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो गुणे पदों की संख्या। ये हो गई दो बारह, ए दो तेरह, तो तेरह गुणे पच्चीस कितना हो गया, पच्चीस दिया पचहत्तर, या पच्चीस दहा में दो सौ पचास, ऐसे करो पच्चीस कुछ भी कर सकते हो भाई, पच्चीस दिया पचहत्तर की पांच हाथ में है सात, और पच्चीस एक का पच्चीस और सात बत्तीस, प्लस इधर हो गया पच्चीस गुणा बारह, तो पच्चीस बारह में शायद एक सौ अस्सी, हाँ पच्चीस बारह में तीन सौ ना, तीन सौ, हाँ तो हो गया छह सौ बात खत्म। तो आप इस तरीके को दिमाग में रखना, कहां से निकल कर आता है कि अगर यहां से पहले भी 24 संख्या, यहां से पहले भी 24 संख्या और यह एक पच्चीसवीं संख्या ना, ये चेस्ट देखे हो ना जैसे बनी होती है, तो 24 12 इधर 12 इधर और एक वाला यह हड्डी, तो कुल कितनी हड्डी, 25 हड्डी। हाँ, क्योंकि 12 12 24 और एक 25, तो ये 25 वाला जो सवाल लिया गया, ये बीच वाला केवल स्क्वायर कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर हुआ? बोलिए, बात को समझते रहना बच्चा, बेसिक कॉन्सेप्ट है लेकिन बहुत ही जरूरी कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे थोड़ा सा और कि आप समझिए। अगर यही बात, क्या अगर यही बात 50 तक लिखकर नीचे तक चला जाए एक तक, तो क्या इसको भी लिख सकते हो? यस बच्चा लिख सकते हैं कि 50 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 2500 हो जाएगा। 50 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 2500 हो जाएगा। तो आप देखो 50 का स्क्वायर कितना आ गया, 2500 आ गया। अब आप करना भी चाहते हो तो कर लेना। एक काम आप करना है कि भाई 49 पद इसके पहले हैं, 49 पद उसके पहले हैं, तो बीच वाले का स्क्वायर करने पर हमको संख्या प्राप्त हो जाती है। ये बात आप याद रखिएगा। चलिए अब हम पढ़ेंगे टाइप नंबर 5, बात करेंगे अभाज्य संख्या पर। देखो बच्चा, एक होता है अभाज्य संख्या, एक सहभाज्य भी होता है। क्या होता है? सहभाज्य होता है। तो सहभाज्य क्या होता है? जिनका मस, जिसका मस क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए, यह सहभाज्य कहलाता है। जिनका मस एक होना चाहिए सहभाज्य। तो इसको आप जानते रहना क्योंकि ये कभी-कभी आपको जरूरत पड़ेगी, तो जरूरत जब पड़ेगी तो चर्चा उसकी करेंगे। अब अभाज्य संख्या मैंने आपको बताया था, अभाज्य संख्या मैंने आपको बताया था, तो आज बेसिक बात इसी पे केवल थोड़ी सी होगी, क्योंकि देखो अभाज्य संख्या की जब मैं आपको पहली क्लास में पढ़ा रहा था तो मैंने भाज्य और अभाज्य को थियरी के रूप में बताया था, बताया था कि नहीं बताया था? तो हाँ, मैंने बताया था कि भाज्य संख्याएं ऐसी संख्याएं होती हैं, भाज्य संख्याएं ऐसी संख्याएं होती हैं जो एक से और स्वयं से कटने के उपरांत किसी अन्य से कट जाए। लेकिन अभाज्य संख्याएं ऐसी संख्याएं होती हैं जो एक से कटे और स्वयं से कटे। क्लियर है? जैसे ध्यान देना, जैसे मैं कह दूं कि दो सौ तिरालीस कितनी अभाज्य संख्याओं से विभक्त होगा, एंड दो सौ तिरालीस के कितने अभाज्य गुणनखंड होंगे, पहले इस पे हम चर्चा करेंगे। तो दो सौ तिरालीस की बात हम करते हैं। देखो तो आप देखो तीन अट्ठे चौबीस और तीन एक का तीन, फिर तीन से काटा सत्ताईस, फिर तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन तिरिक्का नौ, फिर तीन एक का तीन। आप देखो कितने अभाज्य संख्याएं इसके गुणनखंड हुए, तो एक दो तीन चार पांच, भाई ये तीन की घात पांच बनी, यानी पांच अभाज्य गुणनखंड हुए, पांच अभाज्य। एक चीज तो दिमाग हमेशा रखना कि जितने भी यहां पर वैल्यू आती है, जितनी वैल्यू इस कंडीशन में, जितनी वैल्यू यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर आएगी, ये सभी अभाज्य गुणनखंड होंगे। क्या होंगे? अभाज्य होंगे। क्यों ऐसा होता है? देखो अभाज्य क्योंकि एक छोटी सबसे छोटी सम संख्या भी अभाज्य होती है दो, और जब आप किसी चीज को दो से काटना शुरू करोगे तो वो दो के मल्टीपल में ही आएगा, चाहे दो होगा, चाहे चार होगा, चाहे आठ होगा, आएगा कि नहीं? तो <coughs> जैसे आठ को ही हमने काटा तो दो से तो काटा ही मैंने, फिर दो से मैं काटूंगा, फिर दो से मैं काटूंगा, तो देखो ये भी कितने अभाज्य संख्या है नहीं। मैंने कहा मैं छह सौ पंद्रह को काटूंगा या दो सौ सोलह को काटूंगा, तो अब मैंने दो से काटना शुरू किया तो मैंने कहा दो दहा में बीस, दो अट्ठे सोलह, तो दो आ गया यहाँ पे। अब दो से काटा, फिर दो पचे दस, दो चौक आठ आ गया, फिर दो से काटा सत्ताईस आ गया, अब दो से कटेगा नहीं, तीन से काटा नौ आ गया, फिर तीन से काटा तीन आ गया, फिर एक तीन से काटा एक आ गया। आप देख रहे हो कि इधर वाली संख्या यानी ये वाली, ये सब क्या आ रही है? अभाज्य संख्याएं आ रही है। तो समझ में आई अभाज्य गुणनखंड क्या हो गया? बोलिए। तो ये सब बातें टाइप नंबर फाइव में हम समझने का प्रयास। तो हेडिंग डाल लो, टाइप पांच, अभाज्य संख्याओं पर आधारित प्रश्न, अभाज्य संख्याओं पर आधारित प्रश्न। तो इस पर चर्चा हम कल करेंगे, ठीक है। कल की जो मेरी टॉपिक होगी वह इस अभाज्य संख्याओं पर आधारित प्रश्न की होगी और, और इसके आगे वाले जो हम प-, निकालेंगे कि कितनी अभाज्य संख्याओं से विभक्त होगी, कितने इसके गुणनखंड होंगे, किस, कितने इस गुणनखंड के योगफल होंगे, तो इस चर्चा को हम कल आपसे करेंगे, ठीक है। तो आज की सभा जो है मैं इन्हीं क्लासों से समाप्त करता हूं। कल जो हम मिलेंगे तो हम आगे की बातें भी आपसे कर लेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत?